हेलो friends, आज के इस वीडियो में kilogram से संबंधित क्वेश्चन को हल करना सिखाएंगे और इस वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन में अधिक लोग गलतियां कर लेते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों को सारे कंफ्यूजन दूर हो जाएगी और आप लोगों से गलतियां कभी नहीं होगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ प्रश्न है, 12 kg आम का दाम छः सौ रुपये है तो चार kg पाँच सौ ग्राम आम का दाम क्या होगा। यानी क्वेश्चन में 12 किलो आम का दाम दे दिए हुआ है, कितना है, छः सौ रुपये है, ठीक। तो क्या निकालना है, चार किलो और 500 ग्राम का दाम निकालना है कि कितना होगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, पहले जो क्वेश्चन में दिए हुआ है उसको पहले लिख लेंगे, ठीक। तो यहाँ लिखेंगे 12 kg आम का दाम कितना है, छः सौ रुपये है, ठीक। यानी 12 kg आम का दाम कितना दिए हुआ है क्वेश्चन में, छः सौ रुपये दिए हुआ है, ठीक। तो क्वेश्चन में जितना था उतना लिख लिए, ठीक। अब क्या करेंगे, यहाँ से एक kg का दाम पहले निकालेंगे, ठीक। तो एक kg का दाम निकालने के लिए क्या करेंगे, यहाँ लिखेंगे एक kg बराबर यहाँ कितना है, छः सौ है। तो इस 12 से क्या करेंगे, इसमें डिवाइड कर देंगे, यानी 12 से भाग दे देंगे तो कितना का दाम निकल जाएगा, एक kg आम का दाम निकल जाएगा। यहाँ 12 kg का छः सौ रुपये था, जब एक kg का निकालना हो तो क्या करेंगे, एक kg का निकालने के लिए इस 12 से इसमें डिवाइड कर देंगे, यानी भाग दे देंगे, तो कितना का निकल कर आ जाएगा, एक kg का दाम निकल कर आ जाएगा, ठीक। तो चलिए अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ बारह जो है इस छः सौ को कितने बार में कटेगा, पचास बार में कटेगा, यानी एक kg आम का दाम कितना निकल कर आ गया, पचास रुपए निकल कर आ गया, ठीक। तो अब क्वेश्चन में क्या दिए हुआ है कि चार kg पाँच सौ ग्राम आम का दाम क्या होगा। जब एक kg का यहाँ निकल कर आ गया कितना है, पचास रुपए आ गया, ठीक। तो यहाँ से क्या करेंगे, चार kg पाँच सौ ग्राम का निकालना है, तो पहले हम लोग चार kg का निकाल लेंगे। तो चार kg का निकालने के लिए अगर चार से इसमें गुना कर देते हैं तो चार से इधर भी गुना करना होगा। जब चार से इधर गुना कर देते हैं तो ये कितना हो जाएगा, चार kg हो जाएगा। बैलेंस करने के लिए इधर भी चार से गुना करना होगा, ठीक। तो चलिए अब इसमें चार से गुना कर देते हैं, तो चार से इधर भी गुना करेंगे और चार से इधर भी गुना कर लेंगे, ठीक। तो यहाँ कितना हो जाएगा, चार एकम चार, यानी चार kg का कितना आ जाएगा, पचास में जब चार से गुना करेंगे तो, तो पचास चौका कितना होता है, दो सौ होता है। तो यहाँ दो सौ आ गया, यानी चार kg आम का दाम कितना निकल कर आ गया, दो सौ रुपये आ गया। अब इसमें कितना है, पाँच सौ ग्राम और आम का दाम निकालना है। यहाँ चार kg पाँच सौ ग्राम का दाम पूछ रहा था, लेकिन हम लोग चार kg का दाम यहाँ निकाल लिए हैं, कितना है, दो सौ रुपये है। तो अब कितना निकालना है, पाँच सौ ग्राम का और निकालेंगे, ठीक। तो यहाँ कितना था, एक kg का पचास रुपये था, ठीक। तो यहीं से हम लोग निकालेंगे पाँच सौ ग्राम का दाम, ठीक। यहाँ जब एक kg आम का दाम कितना निकल कर आया था, पचास रुपये आया था। तो इस kg को क्या करेंगे, gram में चेंज कर लेंगे, ठीक। तो एक kg बराबर कितना होता है, एक हज़ार gram होता है, ठीक। एक kg बराबर कितना होता है, एक हज़ार gram होता है। तो एक हज़ार gram बराबर कितना है, पचास है, ठीक। तो अब इसमें अगर दो से डिवाइड कर देते हैं, यानी दो से इसमें भाग देंगे तो ये कितना हो जाएगा, 500 gram हो जाएगा। क्वेश्चन में भी 500 gram और निकालना था, तो यहाँ अगर दो से डिवाइड करेंगे यानी भाग देंगे तो बैलेंस करने के लिए इसमें भी दो से भाग देना होगा। तो चलिए अब दोनों साइड क्या करेंगे, दो से भाग दे देंगे। तो दो से भाग देने के बाद क्या हो जाएगा, यहाँ भी दो से भाग करेंगे, यहाँ भी दो से भाग करेंगे, तो ये दो से जब काटेंगे तो 500 यहाँ आ जाएगा, दो से ये काटेंगे तो 25 यहाँ आ जाएगा, ठीक। यानी 500 gram का कितना दाम निकल कर आ गया, पच्चीस रुपए आ गया। और चार kg का कितना था, दो सौ रुपये था। तो हम लोग क्वेश्चन में क्या था, चार kg पाँच सौ gram का दाम निकालना था। तो क्या करेंगे, इस चार kg और पाँच सौ gram दोनों के जो दाम आया है इस दोनों को क्या करेंगे, ऐड कर देंगे यानी जोड़ देंगे। तो यहाँ लिखेंगे चार kg पाँच सौ gram आम का दाम बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ चार kg का कितना निकल कर आया है, दो सौ रुपये आया है, तो दो सौ ये हो जाएगा। अब पाँच सौ gram का कितना आया है, पच्चीस आया है, यानी पच्चीस रुपये ये हो जाएगा, ठीक। तो दो सौ प्लस पच्चीस यानी दो सौ और पच्चीस को जब जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, दो सौ पच्चीस रुपये आ जाएगा, ठीक। तो चार किलो पाँच सौ gram आम का दाम कितना निकल कर आ गया, दो सौ पच्चीस रुपये आ गया। यही इसका आंसर है। तो चलिए आप लोग भी इस टाइप के क्वेश्चन को बिल्कुल आसानी से इसी तरह से हल कर सकते हैं। I hope कि इस वीडियो में आप लोग अच्छे से समझे होंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you.